दोस्तों Typing सिखाने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें हैं जिन्हें आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि Typing जो है वो मैं आपको लेसन वाइज करके सिखाऊंगा। तो ये जो पीडीएफ है इसी में सिखाने वाला हूँ। तो ये जो पीडीएफ है इसको डाउनलोड कहाँ से करना है, आपका बॉडी लैंग्वेज कैसा होगा, Typing ka setup कैसा होगा, और मैं आपको Typing कहाँ पे सिखाऊंगा, वर्ड पे सिखाऊंगा या Typing मास्टर पे सिखाऊंगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिन्हें आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस वीडियो में मैं सारी चीज़ों को पहले क्लियर कर लेता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं English Typing के बारे में बताऊंगा। तो English Typing में टोटल चार लेसन है, तो प्रत्येक दिन एक एक लेसन करके बताऊंगा। तो English Typing जो है वो चार दिन में क्लियर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि ये जो पीडीएफ है ये आपको कहाँ से और कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों आपको लेसन को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले करना क्या है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना है। तो वहाँ पे लिखा हुआ होगा English typing lesson PDF download link और Hindi typing PDF download link, ठीक है। तो आपको वहाँ पे करना क्या है कि दोनों लिंक पे एक एक करके क्लिक कर देना है। तो वहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह खुलेगा। यहाँ पे खुल रहा है, ये गूगल ड्राइव का लिंक है। तो यहाँ पे देखिए खुल गया। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे डाउनलोड का बटन है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह बोलेगा और यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन दे देगा। तो आपको डाउनलोड पे इसे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोडिंग कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि किससे ओपन करना चाहते हैं, तो आप जिसे भी ओपन करना चाहते हैं इसको ओपन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहाँ पे सक्सेसफुली डाउनलोड हो गया। तो इसी तरह आप ऐसो एक एक करके दोनों को डाउनलोड कर लीजिए। तो दोस्तों इस पीडीएफ को आप डाउनलोड करके इसको ए फोर साइज में प्रिंट करा लीजिए। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि Typing ka setup कैसा होगा। तो Typing जो है वो मैं आपको पीसी में सिखाऊंगा, क्योंकि पीसी में एक्सटर्नल कीबोर्ड होता है, लैपटॉप में एक्सटर्नल कीबोर्ड नहीं होता है, जिसके कारण लैपटॉप में थोड़ा दिक्कत होगा। तो पीसी में एक्सटर्नल कीबोर्ड रहने के कारण पीसी में मजा आएगा सीखने में, उसमें एकदम बढ़िया लगेगा Typing करने में। और यदि आपके पास क्या बोलते हैं कि typewriter है तो आप typewriter में भी सीख सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। पीसी भी नहीं है, लैपटॉप भी नहीं है, typewriter भी नहीं है। और यदि आपके पास मोबाइल है तो आप मोबाइल में भी Typing को एक्सटर्नल कीबोर्ड लगा के कर सकते हैं और सीख सकते हैं, जो मैंने इस वीडियो में बताया है। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस वीडियो को देख लीजिए, इस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों ध्यान से देखिए, यहाँ पे मैं Typing ka setup दिखाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो Typing ka setup कैसा होगा, तो ये जो पीडीएफ है जिसे मैंने डाउनलोड करने के लिए आपको बोला था, तो इस पीडीएफ को आपको करना क्या है कि इसका प्रिंट आउट करके इसको आपको लेफ्ट साइड में रखना है। उसके बाद आपका कीबोर्ड यहाँ पे रहेगा पास में, और कंप्यूटर के स्क्रीन में आपको करना क्या है कि वर्ड को खोल लेना है, आपको Typing मास्टर का यूज नहीं करना है। जब आपका लेसन पूरा क्लियर हो जाएगा तब Typing मास्टर का यूज करना है, ठीक है, जो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा।
उसके बाद आपको बैठना किसमें है तो आपको चेयर का यूज नहीं करना है, आपको टेबल का यूज करना है। टेबल इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि टेबल में आदमी जब भी बैठता है तो एकदम सीधा बैठता है, रीढ़ का जो हड्डी है वो एकदम सीधा रहेगा, ताकि आप जब यहाँ पे Typing करेंगे तो आपका जो स्पीड है वो काफ़ी तेज़ी से होगा। चेयर का यूज आपको नहीं करना, आपको टेबल का यूज करना है, ठीक है। और आप जब टेबल में बैठेंगे तो आपका ध्यान कीबोर्ड और मॉनिटर दोनों में नहीं होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए। जिस चीज़ को आप लिखेंगे उसमें आपका ध्यान होना चाहिए, ठीक है। तो कोई बड़ा सेटअप नहीं है, बस इसी तरह सेटअप आपको करना है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में डायरेक्ट लेसन वन के बारे में बताऊंगा कि आपको Typing कैसे करना है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।